ये बहुत टेस्टी रेसिपी है, इसको आप रोटी पराठा किसी के साथ भी खा सकते हो। Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ paneer की एक रेसिपी शेयर करूंगी। ये है अचारी पनीर मसाला। अचारी पनीर बहुत तरीके से बनते हैं, मैं थोड़ा डिफरेंट वेज में बताऊंगी। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए paneer. यहाँ पे मैंने दो सौ ग्राम paneer ले लिया और इसे इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी सबसे पहले थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक। paneer को अच्छे से मसाले में कोट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। सबसे पहले हम paneer को फ्राई कर लेंगे, हल्का सा शैलो फ्राई करेंगे। इसमें अब हम डाल देंगे paneer. यहाँ पे मैंने कटोरी में गर्म पानी ल्यूकवार्म वाटर करके रखा हुआ है। इसमें मैंने मिलाया है थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चीनी, और जैसे ही paneer फ्राई होता है मैं इसमें डाल दूंगी ताकि paneer सॉफ्ट रहे। paneer हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और गर्म पानी में डिप कर दूंगी। इस तरह से मैंने paneer को गर्म पानी में ल्यूकवार्म वाटर में डिप कर दिया है। अब पैन में बचा हुआ जो भी ऑयल है इसमें हम डालेंगे क्यूब करके काटा हुआ अनियन और एक कैप्सिकम, थोड़ा सा कैप्सिकम और थोड़ा सा ऑनियन। इसको हम बस एक मिनट तक फ्राई करेंगे, फिर उसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक मिनट तक मैंने फ्राई कर लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल रही हूँ। अब मैं पैन में डालूंगी एक टेबलस्पून सरसों तेल। मैं ये मेन रेसिपी सरसों ऑयल में बना रही हूँ। आप अगर सरसों ऑयल खाते हो तो ज़रूर सरसों तेल में बनाना। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे पांच फोरन। पांच फोरन मार्केट में इजीली अवेलेबल है। इसमें से जैसे ही अच्छी खुशबू आने लगे हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। कच्चा स्मेल जैसे ही चला जाता है हम इसमें डाल देंगे एक लार्ज साइज का टोमेटो का मैंने प्यूरी बना लिया था, टोमेटो प्यूरी डाल देंगे। अब मैं मिलाऊंगी इसमें थोड़ा सा नमक ताकि टमाटर जल्दी पक जाए। इसे अच्छे से मिला लूँगी और उसके बाद ढक के इसको पकने के लिए छोड़ दूंगी, क्योंकि टमाटर अच्छे से पकना बहुत ज़रूरी है। अब हम ढक के टमाटर को पका लेंगे जब तक ना इसमें से ऑयल ऊज आउट होने लगे। जब तक टमाटर पकता है तब तक मैं यहाँ पे एक मसाला तैयार कर लूँगी। यहाँ पे मैंने लिया है हाफ कटोरी दही। इसको बहुत अच्छे से मैंने बीट कर लिया है, रूम टेम्परेचर का है ये। अब मैं इसमें मिलाऊंगी एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला, कसूरी मेथी, थोड़ा सा अजवाइन और मिलाऊंगी थोड़ा सा गरम मसाला। इसको बहुत अच्छे से मिला लूँगी। दो मिनट तक मैंने टमाटर को पका लिया है अच्छे से। अब ढक्कन हटा के चेक कर लूँगी कि अच्छे से पक चुका है, इसमें से ऑयल ऊज आउट होने लगा है। अब मैं इसमें डालूंगी एक टेबलस्पून टोमेटो केचप, खट्टा मीठा स्वाद के लिए। अब मैं इसमें डालूंगी दही का वो मिक्सचर जो अभी हमने बनाया था, और इसे डालते ही हम चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फटने के चांसेस है। इसको तब तक चलाएंगे जब तक इसमें से उबाल ना आ जाए। जैसे ही इसमें एक उबाल आता है वैसे ही हम इसको ढक के थोड़ा सा और पका लेंगे। इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़ी सी चीनी। इसका खट्टा मीठा स्वाद अच्छा लगता है, आपको अगर नहीं पसंद तो आप चीनी मत डालिएगा। अब हम इसमें डाल देंगे सौटे करके रखा हुआ अनियन एंड कैप्सिकम। साथ में मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी पानी। मुझे इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, इसलिए मैं एकदम थोड़ा सा पानी डाला। आपको अगर ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी डालिएगा उस हिसाब से, लेकिन अब दही का क्वांटिटी भी बढ़ा लीजिएगा। ग्रेवी में से ऑयल ऊज आउट होने लगा है, ग्रेवी तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे paneer जो हमने फ्राई करके पानी में डीप करके रखा हुआ था। क्योंकि paneer ज़्यादा पकाने से च्यूई हो जाता है, इसलिए हम एकदम एंड में डालेंगे paneer. इसे बस एक मिनट के लिए हम ढक के पका लेंगे ताकि सारे मसाले paneer में एब्जॉर्ब हो जाए। एक मिनट तक मैंने ग्रेवी को पका लिया है। अब ढक्कन हटा लूँगी। ये अब पूरी तरह से तैयार है, रेडी टू सर्व है। इसी के साथ बनके तैयार है अचारी पनीर मसाला, एकदम डिफरेंट स्टाइल में। तो बनके तैयार है स्पेशल अचारी पनीर मसाला। ये बहुत टेस्टी रेसिपी है, इसको आप रोटी पराठा किसी के साथ भी खा सकते हो। ये मार्केट में जो paneer अचारी पनीर मिलता है उससे काफ़ी अलग है, इसे ज़रूर बनाइए। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपके कोई भी थॉट्स हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं अगले किसी रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय।